सो हेलो प्यारे विद्यार्थियों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है class twelfth second book Vistas का chapter number 1 the third level आज हम लोग लेने वाले हैं। और ये चैप्टर मैं आपको बताता हूँ बेसिकली टाइम ट्रेवल के ऊपर है। आपने सुन तो बहुत कुछ रखा होगा टाइम ट्रेवल के ऊपर, आज हम देखेंगे बेसिकली टाइम ट्रेवल का एक्सपीरियंस होता कैसा है। और ये चैप्टर लिखा है जैक फिनी ने। ये चैप्टर किस जगह पर प्लेस, अ, बेस्ड है या सेटिंग इसकी कहाँ पर है, तो ये न्यूयॉर्क में, न्यूयॉर्क के अंदर ग्रैंड सेंट्रल नाम का स्टेशन है, रेलवे स्टेशन, उसके ऊपर ये ऐसा दिखता है ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन। अंदर से इसकी लुकिंग कुछ ऐसी है। और इसमें हमारा जो प्रोटैगनिस्ट है जिसका नाम है चार्ली, चार्ली का क्या एक्सपीरियंस रहता है और कैसे वह टाइम ट्रेवल कर जाता है, यही सब कुछ हम इस चैप्टर के अंदर देखने वाले हैं। चैप्टर को शुरू करने से पहले थोड़ा सा हम ऑथर के बारे में जान लेते हैं, जैक फिनी के बारे में। जैक फिनी और ये उनका फोटोग्राफ है। तो जैक फिनी बेसिकली क्या लिखते हैं, तो वो साइंस फिक्शन लिखने में इनका माहिर, ये बहुत माहिर है और थ्रिलर्स लिखते हैं। जन्म इनका हुआ था 2 अक्टूबर 1911 में और बेसिकली ये यूनाइटेड स्टेट्स यानी कि अमेरिका में इनका जन्म हुआ था और डेथ इनकी हुई थी 14 नवंबर 1995 यूनाइटेड स्टेट्स में। जन्म भी अमेरिका, मृत्यु भी अमेरिका, ठीक है। ये बेसिकली आप मोटा-मोटा ये याद रख लेंगे तो इनके बारे में बहुत है। अब करते हैं शुरुआत हमारे चैप्टर की। हम ऑथर पूछना चाह रहा है, have you ever had any curious experience which others find hard to believe. क्या आपका कोई ऐसा एक्सपीरियंस रहा है, क्यूरियस एक्सपीरियंस, जिसके ऊपर दूसरों को विश्वास ना हुआ हो, जब आपने वो एक्सपीरियंस किसी के साथ शेयर किया हो तो उसके ऊपर किसी को भरोसा ना हुआ हो। तो ये जो एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करने वाला हमारा प्रोटैगनिस्ट चार्ली, बेसिकली वो ऐसा ही एक्सपीरियंस है कि आपको विश्वास कम ही होगा, ठीक है, लेकिन फिर भी आपको विश्वास करना है नहीं करना आपके ऊपर डिपेंड करता है। चैप्टर शुरू करते हैं। The presidents of New York Central, ये एक रेलवे स्टेशन हो गया, एंड न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क एक रेलवे स्टेशन हो गया, एंड हेवन, हेवन एक न्यू, रेलवे स्टेशन हो गया, एंड हार्टफोर्ड रेल रोड्स, इन सबके presidents will swear on the stake of time tables, ये सब अपने अपने टाइम टेबल्स की कस्में खाते हैं। ये रेलवे का टाइम टेबल होता है। जिस तरीके से बाकी लोग अपने अपने पवित्र ग्रंथों की कस्में खाते हैं, रामायण की, गीता की, कुरान की, बाइबल की, लेकिन जो रेलवे में काम करते हैं वो लोग अपने अपने इस टाइम टेबल की कसम खाकर कोई भी बात करते हैं। That there are only two, ये लोग इस टाइम टेबल की कसम खाकर बोलते हैं कि सिर्फ दो लेवल हैं।
But I say there are three, लेकिन मैं कहता हूँ कि तीन हैं। Because I have been on the third level of the Grand Central Station. मैं ऐसे ही हवा में बात नहीं कर रहा हूँ, मैं गया हूँ ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के थर्ड लेवल पे। अब खुद रेलवे स्टेशन वाले बोलते हैं कि सिर्फ दो हैं, लेकिन ये हमारा चार्ली बोलता है कि तीन हैं। Yes I have taken the obvious step. और जब ऐसी बात कोई करता है तो उसे पता चल जाता है कि कहीं मैं पागल तो नहीं हो गया हूँ। इसके लिए उसने जो ऑब्वियस स्टेप होता है वो ले चुका है। I talked to my psychiatrist friend of mine. मैंने अपने एक साइकाइट्रिस्ट दोस्त से इसके बारे में बात की है कि मुझे इस तरीके की फीलिंग्स आती है कि वहाँ पर तीन लेवल्स हैं। अमंग अदर्स, जैसे मेरे दूसरे दोस्त हैं उन्हीं में से। I told him about the third level at Grand Central Station. मैंने उसको बताया थर्ड लेवल के बारे में। And he said it was a waking dream wish fulfilment. और उसने बताया कि ये और कुछ नहीं है, मेरा एक जागती आंखों का सपना है, waking dream wish fulfilment. He said I was unhappy. उसने कहा कि मैं ज़रूर दुखी रहा हूँगा, अनहैप्पी रहा हूँगा। That made my wife kind of mad. और ये सुनकर मेरी वाइफ थोड़ी पागल सी हो गई कि मेरा पति दुखी किस वजह से है। But he explained that he meant the modern world is full of insecurity. लेकिन फिर उसने समझाते हुए कहा कि जो मॉडर्न वर्ल्ड जिसमें हम रहते हैं उसमें ज़्यादातर इनसिक्योरिटी है, फियर है, डर है, वॉर है, चारों तरफ लड़ाइयाँ चल रही है, वरी है, and all the rest of it. और जितनी भी इस तरीके की बुराइयां हैं वो सारी इस मॉडर्न वर्ल्ड में भरी पड़ी है। इस वजह से कोई भी अनहैप्पी हो सकता है, कोई भी दुखी हो सकता है। And that I just want to escape. और इन सब चीज़ों से मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं इन सारी चीज़ों से भागना चाहता हूँ, इसीलिए मैं ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पर चला गया थर्ड लेवल पर। वेल हू डजेंट, लेकिन चार्ली कहता है कि दुनिया में भागना कौन नहीं चाहता। Everybody I know wants to escape. जितने लोगों को मैं जानता हूँ सारे के सारे लोग भागना चाहते हैं। But they don't, but they don't went down into any third level at Grand Central Station. लेकिन कोई भी जिनको मैं जानता हूँ एस्केप करना चाहते हैं कभी ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पर तो नहीं पहुँचे। यानी मेरे साथ ऐसा स्पेशल क्यों हुआ? मॉडर्न वर्ल्ड की जो बुराइयां हैं उनको दिखाने के लिए एक पिक्चर यूज़ हुआ है। मॉडर्न वर्ल्ड में किस तरीके से हम फंसे हैं सारी तरह की बुराइयों को लेकर। हम चिंताएं हैं, हमें डर है, हमारे अंदर वरीज हैं, बहुत कुछ परेशानियां हैं मॉडर्न वर्ल्ड के अंदर, और ये हमें परेशान करती है और इससे हर इंसान भागना चाहता है। But that's the reason he said any and my friend all agreed. लेकिन यही कारण है और मेरे सारे दोस्त इस बात पे एग्री भी करते हैं। एवरीथिंग पॉइंट्स टू it, और सभी इसी दिशा में पॉइंट करते हैं। दे क्लेम्ड, जो उन्होंने क्लेम किया है। My stamp collecting for example, जैसे ले लो एग्जाम्पल, जिस तरीके से मैं स्टैम्प कलेक्ट करता हूँ, जिस तरीके से लोग स्टैम्प कलेक्ट करते हैं, कोई भी हॉबी हो सकती है।
That's a temporary refuge from the reality. तो जब आप कोई अपनी हॉबी को परस्यू करते हो, फॉलो करते हो, तो कहीं ना कहीं आप रियलिटी से दूर होने के लिए वो काम करते हो, ताकि आप जो वर्तमान की चीज़ें हैं, करंट की सिचुएशन है, उससे कहीं ना कहीं दूर हट सको और उसमें हॉबी में अपना ध्यान लगा सको। तो ये जो है करंट रियलिटी से एक टेम्परेरी रिफ्यूज़ होता है, भागना होता है। Things were sorry well maybe हो सकता है, but my grandfather didn't need any refuge from reality. तो मैं कहता हूँ कि चलो ये रिफ्यूज़ है कि हम अगर स्टैम्प कलेक्ट कर रहे हैं तो ये भी एक रिफ्यूज़ हो गया, लेकिन मेरे दादाजी जो भी मतलब दादाजी वो भी स्टैम्प कलेक्ट करते थे, लेकिन उनको रियलिटी से भागने की कोई ज़रूरत नहीं थी। क्यों नहीं थी? Things were pretty nice and peaceful in his days, क्योंकि उनके टाइम में जो चीज़ें थी वो बिल्कुल पीसफुल थी, शांतिमय थी। फ्रॉम ऑल I hear, जितना मैंने सुना है। And he started my collection, और जो मेरा कलेक्शन आज स्टैम्प्स का है वो शुरुआत उन्होंने ही करी थी stamp collection. It's a nice collection too, और वो बहुत अच्छा कलेक्शन है। ब्लॉक्स ऑफ फोर, उसके अंदर क्या क्या है, चार चार के ब्लॉक्स है उसके अंदर, चार चार के ब्लॉक्स मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, स्टैम्प कभी कभी चार चार के कलेक्शन में आते हैं, इस तरीके से सेट होता है चार चार का, तो ब्लॉक्स ऑफ फोर हो गए। और पर्टिकुलरली एवरी यूएस इशू, जितने भी यूएस के अंदर स्टैम्प इशू हुए हैं उनके चार चार के सेट। फर्स्ट डे कवर्स, या फिर जितने भी फर्स्ट डे कवर है, इस तरीके का इन्वेलप होता है जिसके ऊपर एक स्टैम्प लगा होता है, एक सील लगी होती है, ये सारा जो है ये फर्स्ट डे कवर कहलाता है। एंड सो ऑन, इस तरह की जितनी भी चीज़ें हैं स्टैम्प कलेक्ट कलेक्शन की। President Roosevelt collected stamp too, तो प्रेसिडेंट रूजवेल्ट भी तो कलेक्ट करते थे स्टैम्प। मैं, मेरे दादाजी, प्रेसिडेंट रूजवेल्ट, सबके सब लोग स्टैम्प कलेक्ट करते थे, you know, आपको पता ही होगा। Anyway here is what happened at Grand Central Station. चलो जो भी है, लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पे आखिर हुआ क्या था। One night last summer I worked late in office. एक बार पिछली समर में मैं देर रात तक ऑफिस में काम कर रहा था। I was in hurry to get uptown to my apartment. मैं जल्दी में था कि अपने घर पहुंच जाऊं। So I decided to take the subway from Grand Central Station. तो मैंने डिसाइड किया मैं कहाँ से जाऊंगा, ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन होके जाऊंगा, because it is faster than the bus, क्योंकि ये बस से तो फास्ट है, बस से मैं जल्दी पहुंच सकता हूँ रेलवे के ज़रिए। Now I don't know why this should have happened to me. अब मुझे ये पता नहीं है कि ऐसा मेरे साथ क्यों हुआ होगा। I am just an ordinary guy named Charlie. मैं तो एक ऑर्डिनरी, एक नॉर्मल सा, सिंपल सा, सीधा साधा गाय हूँ जिसका नाम है चार्ली। थर्टी वन ईयर ओल्ड, मैं कितने साल का हूँ, इकतीस साल का। And I was wearing a tan gabardine suit, और मैंने क्या पहन रखा था, एक टेन गैबरडाइन सूट पहन रखा था। एंड स्ट्रॉ हैट, और मैंने साथ में स्ट्रॉ हैट पहन रखी थी।
विद अ फैंसी बैंड, और उसके ऊपर एक फैंसी बैंड लगा हुआ था। I passed a dozen men who look just like me, और मैं ऐसे दर्जनों लोगों के साथ सामने से होकर निकला जो बिल्कुल मेरे जैसे दिखते थे, क्योंकि एक टाइम में जो फैशन चलती है वो बिल्कुल सेम चलती है, जितने लोग होते हैं वो वैसा ही कपड़ा पहनते हैं। तो जैसे इसने टेन गैबर्डाइन सूट पहना है, स्ट्रो वाली हैट पहनी है, तो ऑलमोस्ट सारे लोगों ने वैसे ही कपड़े पहन रखे थे, सब एक जैसे दिख रहे थे। And I wasn't trying to escape from anything, और मैं उस समय किसी भी चीज़ से भागने की कोशिश नहीं कर रहा था। I just wanted to get home to Louisa my wife, मैं तो बस अपनी घर पहुंचना चाहता था ताकि मैं लुइजा मेरी वाइफ के पास जल्दी से जल्दी पहुंच सकूं। And I turn into Grand Central Station from Vanderbilt Avenue, और मैं वेंडरबिल्ट एवेन्यू से ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन में एंटर कर जाता हूँ। एक बिल्डिंग है वेंडरबिल्ट एवेन्यू, वहाँ से मैं ग्रैंड सेंट्रल में एंटर करता हूँ। And went down the steps, और मैं नीचे की तरफ सीढ़ियों से उतरता हूँ। टू द फर्स्ट लेवल, और मैं कहाँ पहुँच जाता हूँ, फर्स्ट लेवल पे। Where you take trains like the twentieth century, जहाँ से आपको बिल्कुल वर्तमान प्रेजेंट वाली ट्रेन्स मिलती है, ट्वेंटीथ सेंचुरी वाली। Then I walked down another flight the second level, और फिर मैं एक और सीढ़ियाँ उतरता हूँ और मैं कहाँ पहुँच जाता हूँ, सेकेंड लेवल पे पहुँच जाता हूँ। Where the suburban trains leaves from, वहाँ से सब अर्बन यानी कि जो छोटे छोटे कस्बों वाली ट्रेनें हैं वो निकलती है। Ducked into an arched doorway, वहाँ से फिर मैं नीचे झुककर एक, एक आर्क डोरवे है उसमें एंटर करता हूँ, हेडिंग फॉर द सबवे, और वहाँ से एक सबवे निकलता है। एंड गॉट लॉस्ट, और वहाँ जैसे ही मैं एंटर करता हूँ खो जाता हूँ फिर। दैट्स ईजी टू डू, ये बहुत आसान है। I have been in and out of Grand Central Station thousands of time, क्योंकि मैं ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन में हज़ारों हज़ारों बार अंदर गया हूँ, हज़ारों बार बाहर भी आया हूँ। But I am always bumping into new doorways and stairs, लेकिन मैं हमेशा कहीं ना कहीं नए डोरवेज में, नए रास्तों में और नई सीढ़ियों पे चला जाता हूँ। एंड कॉरिडोर्स, और कभी-कभी अलग-अलग तरह के कॉरिडोर्स में चला जाता हूँ। Once I got into a tunnel about a mile long, एक बार तो मैं एक माइल लंबी टनल में एंटर हो गया। And came out in the lobby of the Roosevelt Hotel, और वहाँ से निकला कहाँ पर मैं, रूजवेल्ट होटल की लॉबी में बाहर निकला। Another time I came up in an office building, और एक बार मैं किसी ऑफिस की बिल्डिंग से बाहर निकला। On forty, uh, forty six street, three blocks away, और वो मेरी जहाँ से एंटर हुआ था वहाँ से तीन गलियाँ दूर था। यानी ये जो भूल भुलैया जैसा है ये ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन, मतलब इंटर कहीं से करते हो आपको बिल्कुल पता नहीं होता कि आप कहाँ से निकलने वाले हो।
समटाइम्स I think, कभी-कभी मुझे, मुझे लगता है Grand Central is growing like a tree, कि ये जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है बिल्कुल पेड़ की तरह बढ़ रहा है, बिल्कुल पेड़ की तरह बढ़ रहा है। Pushing out new corridors and staircases like roots, जैसे पेड़ की जड़ें निकलती है वैसे ही ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन अपने नए नए कॉरिडोर फैला रहा है और नए नए स्टेयरकेसेस फैला रहा है। There is probably a long tunnel that nobody knows about feeling its way under the city. हो सकता है अभी किसी को पता ना हो और ये ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन अपने नीचे एक क्या निकाल रहा हो, एक टनल निकाल रहा हो राइट now, अभी के अभी, on its way to Time Square. और ये कहाँ तक पहुँच जाएगा, टाइम स्क्वायर तक पहुँच जाएगा। न्यूयॉर्क में टाइम स्क्वायर है, आपको सबको पता है। हो सकता है अभी एक रास्ता इसके नीचे से निकल रहा हो नया और टाइम स्क्वायर पे निकल जाएगा। And maybe another to Central Park, और हो सकता है एक दूसरा कोई डोरवे निकल रहा हो जो कहाँ पहुँच जाए, सेंट्रल पार्क में पहुँच जाए। एंड मे बी, और हो सकता है because for so many people through the years Grand Central has been an exit, और हो भी सकता है क्योंकि कई सालों से ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन इतना बड़ा है और, और इतना वहाँ से ट्रेन्स निकलती है कि बहुत सारे लोगों को जब एग्जिट करना होता है, भागना होता है, वो वहीं से भागते हैं। अ वे ऑफ एस्केप, और ये भागने का उनका एक रास्ता है। Maybe that's how the tunnel I got into, हो सकता है इसी वजह से मैं उस टनल में एंटर किया हूँ। But I never told my psychiatrist friend about that idea, लेकिन मैंने कभी भी इतना कुछ जो मैं सोच रहा हूँ इसके बारे में अपने साइकाइट्रिस्ट फ्रेंड को कभी बताया नहीं, क्योंकि अगर मैं ऐसा बता दूँगा कि मेरे दिमाग में ऐसी बातें आती हैं कि अभी ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन में कुछ डोरवे निकल रहा है या फिर इस तरीके से जड़ें फैल रही है, तो सिद्ध हो जाएगा कि मैं पागल हो ही चुका हूँ। तो ऐसी बातें मैंने कभी अपने साइकेट्रिस्ट फ्रेंड को बताई नहीं। The corridor I was in began align, uh, angling left, जिस कॉरिडोर में मैं एंटर किया उसने सबसे पहले एक लेफ्ट टर्न लिया एंड स्लांटिंग डाउन, और फिर नीचे की तरफ उतर गया downwards. And I thought that was wrong, और उतरते से ही मुझे लगा कि मैं गलत रास्ते पर आ गया हूँ। But I kept on walking, लेकिन फिर भी मैं चलता रहा। All I could hear was the empty sound of my own footsteps. वहाँ चलते हुए मुझे क्या सुनाई दे रहा था? केवल अकेले मेरे जूतों की आवाज़, मेरे पैरों की जूतों की आवाज़ मुझे सुनाई दे रही थी, बाकी कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा था। And I didn't pass a soul, और रास्ते में चलते हुए मुझे कोई आदमी, कोई व्यक्ति नहीं दिखाई दिया, एक भी सोल नहीं दिखाई दी। अकेला चल रहा है उसके अंदर। Then I heard a sort of hollow roar ahead that means open space and people talking. फिर मुझे चलते चलते आगे की तरफ ऐसी आवाज़ें सुनाई दी कि वहाँ से कुछ ना कुछ ओपनिंग, कुछ होल वगैरह है और वहाँ पे बहुत सारे लोग बातें कर रहे हैं। The tunnel turned sharp left, और अचानक से जो टनल जिसमें मैं चल रहा था वापस लेफ्ट टर्न लेती है। And went down a short flight of stairs, और वापस से एक सीढ़ी उतरती छोटी सी।
And came out on the third level at Grand Central Station. और वो कहाँ निकली अचानक से? Third level of Grand Central Station पर निकल गई। For just a moment I thought I was back on second level. एक पल के लिए मुझे लगा कि मैं वापस कहाँ आ गया हूँ, सेकंड लेवल पे आ गया हूँ। बट I saw, फिर मैंने, लेकिन मैंने देखा the rooms, the room was smaller, लेकिन जो कमरा था वो छोटा था, है ना, छोटे छोटे कमरे थे वो जहाँ वहाँ पर। There were fewer ticket windows, और टिकट विंडो जो मैं सेकंड लेवल पे जानता हूँ उससे कम थी। एंड ट्रेन गेट्स, और ट्रेन गेट्स भी कम थे। And the information booth in the centre was wood and old looking, और वहाँ पर जो इंफॉर्मेशन, जो पूछताछ वाला कार्यालय है वो भी लकड़ी का बना हुआ था और पुराना सा दिख रहा था। And the man in the booth wore a green eye shade, और बूथ के अंदर एक आदमी जो बैठा हुआ था उसने ग्रीन कलर के आई शेड्स पहन रखे थे इस तरीके के। And long black sleeve protectors, और लंबे लंबे स्लीव प्रोटेक्टर्स जो होते हैं पुराने टाइम में इस तरीके से पहना करते थे, वो पहन रखे थे। The lights were dim and sort of flickering, और जो वहाँ लाइट्स थी वो बहुत डीम थी, बहुत हल्की थी और वो फ्लिकर कर रही थी, यानी कि प्रॉपर जल नहीं रही थी। Then I saw Y, और फिर मैंने देखा कि क्यों। They were open flame gas lights, क्योंकि वो आजकल की लाइट्स जैसी नहीं थी, वो तो ओपन फ्लेम गैस लाइट्स थी, जिस तरीके से आग, जिस तरीके चिमनी होती, चिमनी जैसी लाइट्स थी वो। चिमनी कभी भी एक जैसी चलती नहीं है, वो फ्लिकर करती है। There were brass spittoons on the floor, और वहाँ पर फ्लोर पर क्या रखे हुए थे, ब्रास के स्पिटन्स रखे हुए थे इस तरीके से, जो पिकदान होते हैं थूकने के लिए। And across the station a glint of light caught my eye, और फिर स्टेशन के उस पार मैंने देखा एक रोशनी सी चमकी मेरी आंखों के ऊपर, एक ग्लिंट ऑफ लाइट मेरी आंखों की तरफ गिरी। A man was pulling a gold watch, एक आदमी अपने पॉकेट में से क्या निकाल रहा था, गोल्ड की वॉच निकाल रहा था। फ्रॉम his waste pocket, अपने अपने वेस्ट पॉकेट में से। He snapped open the cover, उसने उसका कवर ओपन किया, इस तरीके से ओपन कवर होता है उसका, मतलब ओपन करना होता है। Glanced at his watch and frowned, और उसने घड़ी को देखा और फ्रॉन किया, मतलब इस तरीके से आंखें बनाई उसने, फ्रॉन करना इसको कहते हैं। He wore a derby hat, उसने कैसी पहन रखी थी टोपी, डर्बी हैट पहन रखी थी, वो टोपी जिसकी जो राउंड है वो ऐसे घूमे हुए होते हैं शेड उसकी। A black four button suit with tiny lapels, उसने चार बटन वाला सूट पहन रखा था, ये चार बटन वाला सूट है, और उसके जो लेपल्स थे वो टाइनी थे, क्योंकि ऑलरेडी अगर चार बटन आ जाएंगे तो लेपल्स के लिए जगह ही नहीं बचती है, तो छोटी छोटी कॉलर्स वाला कोट पहन रखा था उसने। And he had a big black handle bar moustaches, और उस आदमी की मूछें कैसी थी, बड़ी बड़ी हैंडल बार मुस्टेचेस, इस तरीके की जो मूछें होती है उसको हैंडल बार मुस्टेचेस कहते हैं। सब कुछ अजीब दिख रहा है चार्ली को यहाँ पर।
Then I looked around and saw that everyone in station was dressed like eighteenth, nineteen something. और फिर मैंने मुड़कर देखा तो सब लोगों ने लगभग लगभग एटीन्थ या नाइनटीन सेंचुरी जैसे कपड़े पहन रखे थे, पुराने old fashion. I never saw so many beards, इतनी ज़्यादा, इतनी ज़्यादा लाइफ में मैंने दाढ़ियाँ कभी नहीं देखी थी। साइड बर्न्स, ऐसी बड़ी बड़ी कलमें नहीं देखी थी मैंने, side burns and fancy moustaches, और ऐसी फैंसी अलग अलग अतरंगी टाइप की मूछें भी मैंने नहीं देखी थी इन my life, मेरी ज़िंदगी में। A woman walked in through the train gate, फिर एक ट्रेन गेट से एक, एक औरत महिला निकल कर आती है। She wore a dress with a leg of mutton sleeves, उसने ऐसे कपड़े पहन रखे थे जिसकी स्लीव्स कैसी थी, मटन स्लीव्स थी। इस तरीके की जो स्लीव्स होती है गुब्बारे वाली, उसको मटन स्लीव्स कहते हैं। And skirt to the top of her high button shoes, और स्कर्ट से लेके टॉप तक उसके जो शूज़ थे वो कैसे थे, हाई बटन, ऊपर तक बटन लगे हुए थे उसके। बैक ऑफ हर, उसके पीछे आउट ऑन द ट्रैक्स, मतलब ट्रैक्स के ऊपर, I caught a glimpse of locomotive, फिर मैंने वहाँ पर रेलवे इंजन देखा उसके पीछे। A very small Carrier and Ives locomotive, वो बहुत छोटा सा था और वो इव्स लोकोमोटिव था जो पुराने ज़माने में इस तरीके का चलता था। With a funnel shaped stack, और उसका स्टेक कैसा हुआ करता था, फनल जैसा, फनल जैसा उसका शेप हुआ करता था। एंड then I knew, और फिर मैं समझ गया, क्या समझ गया कि मैं किसी और जगह आ चुका हूँ। टू मेक श्योर, इस बात को श्योर करने के लिए, I walked over the news boy and glance at the stack of papers. इस बात को कंफर्म करने के लिए कि मैं कहाँ पर हूँ, सबसे बढ़िया तरीका होता है उस टाइम का पेपर देखो। तो उसने पेपर देखा, एक पेपरों का गट्ठर रखा हुआ था न्यूज़ बॉय के पास, उसको धीरे से उसने जाकर देखा एट his feet, उसके पाँव के वहाँ पर। It was the world, और उस पेपर का नाम था the world. ये the world paper है जो बहुत पहले चलता था एटीन फिफ्टीज़ के around. And the World hasn't been published for years, और ये जो the world है ये आज के टाइम में बहुत टाइम से छपना बंद हो चुका है। The lead story said something about President Cleveland, और उसकी जो लीड स्टोरी थी वो प्रेसिडेंट क्लेवलैंड के बारे में थी। ये प्रेसिडेंट क्लेवलैंड है, ठीक है, इनके बारे में, यानी कि वर्तमान के प्रेसिडेंट नहीं है। I have found that front page since in the public library files, और ये पेज मैंने पहले पब्लिक लाइब्रेरी में देख रखा था। And it was printed June 11 1894, और इस पर डेट क्या थी, 11 जून 1894, यानी कि अब डेट भी कंफर्म हो चुकी है। I turn towards the ticket window, फिर मैं टिकट विंडो की तरफ घूमा, नोइंग that here, जानते हुए कि यहाँ पर on the third level, third level पर at Grand Central Station I could buy the tickets that would take Louisa and me anywhere in the United States we wanted to go. वो जानता था कि अगर मैं यहाँ से कोई टिकट खरीदता हूँ तो लुइजा मेरी वाइफ और मैं यूनाइटेड स्टेट्स में कहीं पर भी जा सकते हैं। इन द ईयर 1894, उस साल के अंदर। And I wanted two tickets To Galesburg Illinois, और मैं कहाँ की टिकट्स खरीदना चाहता था? गैल्सबर्ग इलिनॉइस की। तो ये द वर्ल्ड है, ये हमारे, अ, जो प्रेसिडेंट है क्लेवलैंड, और ये पुराने टाइम का स्टेशन मैंने आपको दिखाने की कोशिश करी है। Have you ever been there, क्या आप कभी गैल्सबर्ग इलिनॉइस गए हैं? It's a wonderful town still, ये आज भी बहुत शानदार टाउन है। With big old frame house, बड़े बड़े घर हैं वहाँ पर, और ह्यूज लॉन्स, और बड़े बड़े वहाँ पर गार्डन है घरों के बाहर। And tremendous trees whose branches meet overhead and roof the streets, और वहाँ के जो पेड़ हैं वो इस तरीके से मिलते हैं कि रास्तों के लिए वो एक रूफ का काम करते हैं। And in 1894 summer evenings were twice as long, और 1894 के अंदर समर की जो इवनिंग्स है वो बड़ी मतलब लंबी हुआ करती थी काफ़ी। And people set out on their lawns, और लोग वहाँ पर अपने अपने गार्डन्स में आकर बैठ जाया करते थे। The main smoking cigars, आदमी सिगार पिया करते थे। एंड टॉकिंग क्वाइटली, चुपचाप बातें किया करते थे। The women waving palm leaf fans, और जो औरतें थी वो क्या करती थी, वहाँ बैठी बैठी पाम लीव जैसा फैन बनाया करती थी अपने आप को हवा करने के लिए। With the fireflies all around, और चारों तरफ जुगनू घुमा करते थे, फायर फ्लाइज घुमा करती थी। तो कितना सुंदर दृश्य रहा होगा। इन पीसफुल वर्ल्ड, और दुनिया एकदम उस टाइम पे शांत थी। To be back there with the first world war still 20 years off, और वहाँ से अगर हम देखें तो वर्ल्ड वॉर फर्स्ट होने में अभी 20 साल बाकी हैं, 20 ईयर्स बाकी हैं। And world war second over 40 years, और वर्ल्ड वॉर सेकेंड होने में अभी 40 साल बाकी है वहाँ से। तो वहाँ से अभी वर्ल्ड वॉर के बारे में कोई चिंता भी करने की ज़रूरत नहीं थी। I wanted 2 tickets for that, इसलिए मैं वहाँ जाने के लिए 2 टिकट्स चाहता था। The clerk figured the fare, तो मैं क्लर्क के पास गया और उसने मुझे फिगर बताया, मतलब कितना फेयर लगेगा वो बताया। He glanced at my fancy headband, और बताते हुए उसने मेरा हेडबैंड देखा, मतलब मेरा हेडबैंड बिल्कुल अलग दिख रहा था। But he figured the fare, फिर भी उसने फेयर बताया। And I had enough for 2 coaches tickets, coach tickets, और इतना पैसा मेरे पास था कि मैं आराम से 2 टिकट्स खरीद सकता था, वन वे, एक तरफ के। But when I counted out the money and looked up, लेकिन जब मैंने पैसे गिने और ऊपर देखा, the clerk was staring at me, तो क्लर्क मेरी तरफ घूर रहा था। ये जो क्लर्क है ये मतलब टिकट देने वाला, और ये हमारा चार्ली यहाँ पर टिकट खरीद रहा था। तो उसने पैसे गिने तो ये क्लर्क इसकी तरफ घूरने लगा। क्यों? He nodded at the bills, उसने पैसों की तरफ देखकर अपनी गर्दन हिलाई। दैट्स एंट मनी, और उसने कहा कि ये कोई पैसे नहीं है mister, he said.
And if you are trying to scheme me, और अगर तुम मुझे उल्लू बनाना चाहते हो, बेवकूफ़ बनाना चाहते हो, ठगना चाहते हो, you won't get very far, तो तुम यहाँ से ज़्यादा दूर जा नहीं पाओगे। And he glance at the cash drawer beside him, और उसने अपने पास में रखी हुई जो कैश ड्रॉवर है उसमें दिखाया कि पैसा ऐसा होता है। Of course the money was old style bill, तो ये बात सही भी है कि जो नोट थे वो पुरानी स्टाइल के थे। अक्सर समय समय पर देशों के जो नोट है वो बदल जाते हैं, according to time, according to technology आपको नोट्स बदलने पड़ते हैं। जैसे इंडिया में भी हमारे नोट्स बदले थे, ये आज की तारीख में नोट चल रहे हैं और ये पुराने टाइम के नोट चलते हैं। तो कोई पुराने टाइम का नोट आज लेकर आता है तो हम उनको वैलिड नहीं मानेंगे और आज के टाइम के नोट ही वैलिड मानेंगे। इसी तरीके से चार्ली जो है वो प्रेजेंट टाइम के नोट पास्ट में लेके चला गया, तो वहाँ पर वो नोट्स नहीं चलेंगे क्योंकि वो तो जानते ही नहीं कि इस तरीके का नोट भी है। Half again as big as the money we use nowadays, वो कितने बड़े थे, मतलब आज के पैसे से लगभग आधे, एंड डिफरेंट लुकिंग, और दूसरे दिखते थे वो। I turn away and got out fast, मैं तुरंत वहाँ से मुड़ा और वहाँ से बाहर निकल गया। There is nothing nice about jail even in 1894, क्योंकि जेल तो कहीं की भी अच्छी नहीं होती। अगर मैं वहाँ रुका रहा तो मुझे 100% जेल भेज दिया जाएगा, और जेल चाहे आज की हो या पहले की, कभी अच्छी हो नहीं सकती। एंड that was that, और बस यही था। I left the same way I came, मैं उसी रास्ते से बाहर निकला जिससे मैं आया था। I suppose, मुझे लगा तो ऐसा ही कम से कम। The next day during the lunch hour, lunch hour में I drew three hundred dollars out of the bank, मैंने अपनी बैंक में थ्री हंड्रेड डॉलर्स निकाल लिए। थ्री हंड्रेड डॉलर्स उसने कहाँ से निकाल लिए? अपने बैंक में से। नियरली ऑल we had, लगभग जितना पैसा हमारे पास था वो सारा निकाल लिया। And bought old style currency, और मैंने पुराने थ्री हंड्रेड के बदले में क्या किया, एक्सचेंज कराकर ओल्ड स्टाइल मनी खरीद ली। देखिए इस तरीके से मनी एक्सचेंज होता है। आप जैसे रुपीज़ देकर डॉलर लेते हैं, डॉलर लेकर रुपीज़ लेते हैं, या फिर जो भी करेंसी एक्सचेंज होती है उस तरीके से फटे नोट देकर नए लेते हैं, या फिर आप कोई पुराने टाइप की करेंसी परचेज करना चाहते हैं, सब कुछ पॉसिबल है। That really worried my psychiatrist friend, और ये देखकर मेरा जो साइकाइट्रिस्ट दोस्त है कि मैं नोट एक्सचेंज करा रहा हूँ, वो बहुत चिंतित हो गया। You can buy old money at almost any coin dealers but you have to pay a premium. लेकिन आपको पता है कि जब भी आप मनी एक्सचेंज कराते हैं तो उसके अगेंस्ट में आपको चार्ज देना पड़ता है उसके लिए, ठीक है। जैसे मैंने एक बार पाँच सौ रुपये का फटा हुआ नोट दिया था तो उन्होंने मुझे चार सौ सत्तर रुपये ही वापस दिए, क्योंकि उन्होंने तीस रुपये अपना चार्ज लिया है ना, तो चार्ज देना पड़ता है वो, वो जो, जो भी सर्विस आपको प्रोवाइड करा रहे हैं उसके लिए। My three hundred dollar brought less than two hundred in old style bill. मेरे थ्री हंड्रेड डॉलर के बदले में मुझे कितने मिले? टू हंड्रेड डॉलर्स ही मिले पुराने ओल्ड करेंसी के अंदर। बट I didn't care, लेकिन मुझे कोई चिंता नहीं थी। Eggs were thirteen cents a dozen in eighteen ninety four, क्योंकि एक दर्जन बारह अंडों के लिए वहाँ पर कितने पैसे लग रहे थे? केवल थर्टीन सेंट्स लग रहे थे, यानी काफ़ी सस्ता था वो टाइम।
But I have never again found the corridor that I that leads to the third level at Grand Central Station. लेकिन उसके बाद मैंने कितनी कोशिश करी, मैं थर्ड लेवल पर कभी नहीं जा सका। उस कॉरिडोर में एंटर करने की कोशिश करी जहाँ से मैं एंटर हुआ था, लेकिन कभी जा नहीं पाया। Although I have tried often enough, हालांकि मैंने बहुत कोशिश करी वहाँ। Louisa was pretty worried when I told her all this. Louisa काफ़ी चिंतित हो गई जब मैंने सब कुछ ये बताया उसको। And didn't want me to look for the third level. लेकिन उसके बाद उसने मना कर दिया कि मुझे कहीं थर्ड लेवल देखने की ज़रूरत नहीं है एनी मोर अब। एंड आफ्टर अ वाइल, और थोड़े टाइम के बाद I stopped, और फिर मैंने भी देखना बंद कर दिया third level. I went back to my stamps, और फिर वापस से मैं अपने स्टैम्प कलेक्शन पर चला गया। But now we are both looking every weekend, लेकिन अब हम दोनों मिलकर, लुइजा और मैं दोनों मिलकर थर्ड लेवल ढूंढ रहे हैं। Because now we have proof that the third level is still there, क्योंकि अब हमारे पास प्रूफ है कि थर्ड लेवल अभी भी है। My friend Sam Winner disappeared, क्योंकि मेरा एक दोस्त है, फ्रेंड है जिसका नाम है सैम, वो डिसअपियर हो गया है, गायब हो गया है। नोबडी न्यू वेयर, कोई नहीं जानता था कहाँ। But I sort of suspected because Sam a city boy, क्योंकि पर मुझे शंका थी क्योंकि सेम एक सिटी बॉय है। And I use to tell him about Galesburg, और मैं उसे गैल्सबर्ग के बारे में अक्सर बताया था। I went to school there, क्योंकि मैं यानी कि जो चार्ली है वो स्कूल जाया करता था। चार्ली जब छोटा था तो वो कहाँ स्कूल जाता था? वो जाता था गैल्सबर्ग में, ठीक है। तो गैल्सबर्ग की कहानियाँ वो किसको सुनाया करता था? सेम को। सेम कहाँ का रहने वाला है? सिटी का रहने वाला है। सिटी का रहने वाले सेम को गैल्सबर्ग की कहानियाँ बड़ी अच्छी लगती थी, अपीलिंग लगती थी। And he always said he liked the sound of place, और वो हमेशा कहता था कि तुम जैसा बता रहे हो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है ये जगह। And that's where he is, और वहीं पर वो गया हुआ है। ऑल राइट, और बिल्कुल ठीक है। इन 1894, उसी टाइम में चला गया है जहाँ पर मैं गया था। Because one night, क्योंकि एक रात, ये मुझे कैसे पता चला, fussing with my stamp collection, एक दिन ऐसे ही मैं जबरन अपने स्टैम्प कलेक्शन के ऊपर ध्यान दे रहा था। फजिंग का मतलब होता है अननेसेसरी किसी पे ध्यान देना, जैसे गुस्सा करना भी होता है अननेसेसरी, गुस्सा करने को भी फजिंग कहते हैं। I found, मुझे मिला, well do you know what a first day cover, तो मुझे क्या मिला, फर्स्ट डे कवर मिला। और आपको पता है फर्स्ट डे कवर क्या होता है? When a new stamp is issued, जब कभी न्यू स्टैम्प इशू होता है, stamp collectors buy some and use them to mail envelopes to themselves on the very first day. तो वो जो स्टैम्प कलेक्टर्स होते हैं, जब भी नया स्टैम्प इशू होता है वो उसको खरीदते हैं और एक इन्वेलप पे लगाकर अपने आप को खुद को मेल कर देते हैं, वो खुद को सेंड कर देते हैं। वेरी फर्स्ट डे, उसी दिन ऑफ सेल, जिस दिन वो सेल हुआ था, जिस दिन उसकी बिक्री हुई थी। ये देखिए एस एल ई सेल क्या होता है? सेल का मतलब होता है बिक्री, एक नाउन है, ठीक है। और S E double L sell मतलब होता है बेचना, बेचना ये एक वर्ब है।
And the postmark proof the date, और उसके ऊपर फिर जो पोस्ट ऑफिस वाले क्या करते थे, एक डेट की सील लगाते थे, स्टैंप लगाते थे, जिससे प्रूफ हो जाता था ये इसी दिन खरीदा हुआ है। The envelopes is called first day cover, और उस इन्वेलप को हम क्या कहते हैं, कुल मिला के फर्स्ट कवर कहते हैं। देखिए अक्सर बच्चे कंफ्यूज होते हैं, एक कवर, एक जैसे आज के दिन में कोई स्टैंप इशू हुआ, उसी दिन आप क्या करो, स्टैंप खरीद लो, एक इन्वेलप खरीद लो और एक कोरा कागज उसमें स्टैंप में, उसमें इन्वेलप में डाल के वो स्टैंप उसके ऊपर लगा दो, फिर वो अपने पते पर खुद ही मेल कर दो बक्से में जाकर। वो जब बक्से में जाएगा तो वो पोस्ट ऑफिस वाला उसका निकालेगा, उसको निकालेगा, उसके ऊपर एक सील लगाएगा, सील लगाएगा तो उसी डेट की लगाएगा, तो वो डेट प्रूफ हो जाएगी कि हाँ आपने उसी दिन खरीदा था जिस दिन ये इशू हुआ था। तो ये आपका हो जाएगा first day cover. They are never opened, in cover को कभी ओपन नहीं किया जाता। You just put blank paper in the envelope, क्योंकि तुम उसमें क्या रखते हो, ब्लैंक पेपर रखते हो। दैट नाइट, उस रात, among my oldest first day cover, मेरे जो पुराने से पुराने फर्स्ट डे कवर्स थे, I found one that shouldn't have been there, मुझे ऐसा फर्स्ट डे कवर मिला जो मेरे हिसाब से वहाँ होना नहीं चाहिए था। बट देयर इट वॉज, लेकिन वो वहाँ था। It was there because someone had mailed it to my grandfather, क्योंकि ये वहाँ था क्योंकि किसी व्यक्ति ने मेरे ग्रैंडफादर को वो उस टाइम पे मेल किया हुआ था। At his home in Galesburg, उनके उस पते पर जो कहाँ पर था, गैल्सबर्ग में। That is what the address on the envelope said, और ये, ये मुझे ये इसलिए बोल सकता हूँ क्योंकि ये एड्रेस लिखा हुआ था उस एनवेलप के ऊपर। And it had been there since July 18, 1894, July 18, 1894 से ये एनवेलप वहीं रखा हुआ था। The post mark showed that, और ये डेट मुझे कहाँ से पता चली, उस पोस्ट मार्क से। Yet I didn't remember it at all, लेकिन इसके बारे में मुझे कुछ भी पता नहीं था। The stamp was a 6 cent, stamp का प्राइस कितना था, 6 सेंट। डल ब्राउन, उसका कलर कैसा था, dull brown, with a picture of President Garfield, और उसके ऊपर किसका फोटो लगा हुआ था, तो ये स्टैम्प है एक्चुअल में गारफील्ड का, ठीक है, गारफील्ड का स्टैम्प उसके ऊपर लगा हुआ था यहाँ पर। Naturally when the envelope came to granddad in the mail, it went right into his collection. तो ज़रूर, क्योंकि मेरे ग्रैंडफादर क्या थे, वो स्टैम्प कलेक्टर थे खुद भी, तो उनके पास जैसे ही ये लेटर आया होगा उन्होंने उसको काई में डाल दिया होगा, अपने स्टैम्प कलेक्शन में डाल दिया होगा। And stayed there till I took out and open it, और ये वहीं रहा जब तक कि आज मैंने इसको निकाला नहीं और इसको ओपन नहीं कर लिया। अब इसने उसको ओपन कर लिया है। The paper inside wasn't black, blank, जो पेपर था उसके अंदर वो ब्लैंक तो नहीं था। इट रीड, उस पर लिखा हुआ था 941 विलियार्ड स्ट्रीट गैल्सबर्ग इलिनॉइस, उसके ऊपर एड्रेस लिखा हुआ था गैल्सबर्ग इलिनॉइस का, और ये उसके दादाजी का एड्रेस था। तो इस तरीके के भी क्वेश्चन आ जाते हैं कि दादाजी का एड्रेस क्या था गैल्सबर्ग इलिनॉइस में, तो वो था 941, अ, Willard Street Galesburg Illinois. Date क्या थी, तो जुलाई 18, 1894।
उसके ऊपर लिखा था Charlie I got to wishing that you were right. अक्सर मैं सोचा करता था कि तुम काश सही होगे गैल्सबर्ग इलिनॉइस थर्ड लेवल के बारे में। Then I got to believing, और फिर मुझे विश्वास हुआ that you are right, कि तुम बिल्कुल सही थे। एंड चार्ली, और चार्ली इट्स ट्रू, ये सच बात है। I found the third level, मुझे क्या मिल गया है, थर्ड लेवल मिल गया है। I have been here, मैं यहीं पर हूँ, टू वीक्स, पिछले दो हफ्तों से। एंड राइट नाउ, और अभी डाउन द स्ट्रीट, स्ट्रीट में देखो, at the Daly's someone is playing piano, वहाँ पर डेलीज में कोई ना कोई पियानो बजा रहा है। And they are all out on the front porch, सारे लोग अपने फ्रंट पोर्च में आए हुए हैं और वो क्या गा रहे हैं, singing seeing Nelle home. Seeing Nelle home का गाना जो है उस टाइम पे काफ़ी प्रचलित था। ये कब रिलीज़ हुआ था, ये एटीन फिफ्टीज़ के अंदर रिलीज़ हुआ था। तो इस गाने का इसमें इतना सा सेंस है कि इसको टाइम से कनेक्ट करने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। उस टाइम पे काफ़ी पॉपुलर हुआ था ये गाना। And I am invited over for lemonade, और मुझे लेमनेड के ऊपर इन्वाइट किया है किसी ने लेमन जूस पीने के लिए। कम ऑन बैक, वापिस आ जाओ, चार्ली एंड लुइजा, तुम दोनों आना। Keep looking till you find the third level, ढूंढते रहो जब तक कि तुम्हें थर्ड लेवल ना मिले। इट्स वर्थ, क्योंकि ये बहुत सही है। बिलीव मी, विश्वास करो मेरा, यहाँ पर आना बिल्कुल तुम्हें अखरेगा नहीं। द नोट साइन सेम, और नोट के ऊपर क्या साइन था, सेम का साइन था। अब आपके दिमाग में डाउट आ रहा होगा ये सेम कौन है, तो आपको जल्दी पता चल जाएगा। At the stamp the coin store I go to, फिर मैं कहाँ पर गया, जो कॉइन स्टोर है जहाँ से मैंने नोट एक्सचेंज कराए थे वहाँ गया। I found out that Sam bought eight hundred dollars worth of old style currency. मैंने जो तीन सौ रुपये का डॉलर एक्सचेंज कराया था उसने एट हंड्रेड डॉलर्स का एक्सचेंज कराया वहाँ जाकर। That ought to set him up in a nice little hay feed and grain business. इतने पैसे वो लेकर क्यों गया वहाँ पर, ताकि वो वहाँ जाकर आराम से एक तो घास का बिजनेस शुरू कर सके और ग्रेन्स का बिजनेस शुरू कर सके। He always said that said that is what he really wished he could do. और वो हमेशा कहा करता था कि मेरा एक सपना है कि काश मैं कभी हे और ग्रेन का बिजनेस कर सकूं। And he certainly can't go back to his old business. ऐसा वो क्यों बोलता था, क्योंकि अगर वो एक ऐसे किसी टाइम में गया तो वो पुराना अपना बिजनेस तो बिल्कुल कर नहीं सकता था। नॉट इन गैल्सबर्ग इलिनॉइस के अंदर तो खास करके इन 1894 उस टाइम में वो अपना पुराना बिजनेस तो बिल्कुल कर नहीं सकता था। हिज ओल्ड बिजनेस, अब आपके मन में आएगा कि उसका पुराना बिजनेस क्या था, वाई, क्यों, सेम वॉज माय साइकाइट्रिस्ट, क्योंकि सेम कौन है, वही मेरा साइकाइट्रिस्ट फ्रेंड है जिसने मुझे बताया था कि आप जो थर्ड लेवल की बातें करते हो ये कुछ भी नहीं है, केवल आपका वेकिंग ड्रीम विश फुलफिलमेंट है। और आज वो सेम खुद कहाँ जा चुका है, थर्ड लेवल पर जा चुका है। तो ये जो है आपकी स्टोरी, यानी कि अब ये प्रूफ हो चुका है कि सेम खुद वहाँ पर थर्ड लेवल पर जा चुका और उसने उस टाइम पे लेटर लिखा मुझे, तो ये बात प्रूफ हो गई है कि कहीं ना कहीं थर्ड लेवल बिल्कुल एग्जिस्ट करता है और मेरा सेम दोस्त वहाँ पर है तो मुझे भी वहाँ जाना चाहिए। तो यहाँ पर जो है आपकी ये स्टोरी फिनिश हो जाती है, ख़त्म हो जाती है द थर्ड लेवल। तो बेसिकली थर्ड लेवल एक टाइम ट्रेवल की स्टोरी है। लास्ट में बिलीव आपको करना है कि आप इस चीज़ पर बिलीव करते हैं या नहीं करते हैं, अल्टीमेटली आपको डिसीजन लेना है। और मैंने आपको कहा था कि क्लास इलेवेंथ का जो चैप्टर है द एडवेंचर, वो बिल्कुल इसी तरीके का है, जयंत लार्निकल नार्लिकर का लिखा हुआ, वो भी आपको ज़रूर पढ़ना चाहिए। क्लास इलेवेंथ में कई लोगों ने, कई बच्चों ने वो चैप्टर नहीं पढ़ा है, आप ज़रूर पढ़िए क्योंकि आपको पैरेलल क्वेश्चंस आ सकते हैं चैप्टर इलेवेंथ, इलेवेंथ क्लास के द एडवेंचर से और इस चैप्टर से द थर्ड लेवल से, क्योंकि दोनों बिलोंग करते हैं सेम थीम से टाइम ट्रेवलिंग की, तो आपको ज़रूर दोनों चैप्टर पढ़ने चाहिए। और फिर आप अल्टीमेटली एक डिसीजन पर आ सकते हैं कि टाइम ट्रेवल पे आप कितना रिले-, मतलब बिलीव करते हैं, कितना आप रिलाई करते हैं या नहीं करते हैं, अल्टीमेटली आप तभी उस डिसीजन पर जा सकते हैं। तो ये चैप्टर आपका फिनिश हो गया। I hope आपको लाइन बाय लाइन मैंने समझाया, समझ में ज़रूर आया होगा। इन चैप्टर के क्वेश्चन आंसर जो कुछ हो सकता है एक्सरसाइज वो सारी मैं कराऊंगा, एमसीक्यूज, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस और पूरा जो विस्तार से आपकी आपको सेपरेट प्लेलिस्ट मिलेगी, पूरी आपकी जो सेकंड बुक है एक और वो भी आपको पूरी लिस्ट मिलेगी। तो हंड्रेड परसेंट फ्लेमिंगो भी पूरी कराऊंगा, विस्तास भी पूरी कराऊंगा, पूरा राइटिंग सेक्शन कंप्लीट कराऊंगा। तो बस आपको चैनल से जुड़ने के लिए जो कुछ आप कर सकते हैं, आप समझदार हैं, बताने की ज़रूरत नहीं है, आप कर लीजिए और आप कनेक्टेड रहिए मेरे से ताकि मैं आपको पूरा इसमें समझा सकूँ। फिर भी आपका कोई डाउट रहता है पूछने में संकोच मत करिए, मैं अवेलेबल हूँ, नीचे कमेंट बॉक्स में आप पूछिए, मैं सारे कमेंट्स पढ़ता हूँ और आपको रिप्लाई भी ज़रूर करूँगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।